शुक्रवार को कांग्रेस द्वारा चलाए जा रहे महंगाई मुक्त भारत अभियान के तहत घुग्घुस कांग्रेस अध्यक्ष राजू रेड्डी के नेतृत्व में सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ घुग्घुस गांधी चौक में कांग्रेस ने ढोल बजाकर मोदी सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया है। साथ ही सिलेंडर और दुपहिया वाहन पर फूल माला पहनाई गई। इस दौरान मोदी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई है। घुग्घुस कांग्रेस अध्यक्ष राजू रेड्डी ने कहा कि नोटबंदी के बाद corona काल में आर्थिक मंदी से लाखों लोगों की आय में बेतहाशा कमी आई है। लोगों के रोजगार चले गए हैं, लेकिन भाजपा सरकार लगातार बढ़ती कीमतों का बोझ डालकर उन पर बेरहमी से प्रहार कर रही है। कांग्रेस सरकार में कीमतें आधी होने पर भी धरना प्रदर्शन करने वाली भाजपाई आज बेतहाशा मूल्य वृद्धि पर मौन है। यह दर्शाता है कि भाजपा सरकार की नीति और नीयत में खोट है। विरोध प्रदर्शन के दौरान कामगार नेता सैयद अनवर ने कहा कि रसोई गैस सिलेंडर के दाम मई 2014 में जहां चार सौ दस रुपये प्रति सिलेंडर थे, वे आज बढ़कर एक हजार रुपये प्रति सिलेंडर को पार कर गया है। पूरे देश में महंगाई को लेकर मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने एनडीए सरकार के खिलाफ 1 अप्रैल से 7 अप्रैल तक तीन चरणों में महंगाई मुक्त भारत अभियान के तहत आंदोलन करने का ऐलान किया है।